नमस्कार बच्चों, कक्षा छः एक्सरसाइज तीन पॉइंट चार क्वेश्चन नंबर दो हम कर रहे हैं। तीन संख्याएं हमें दी हैं, हमें इसका सार्वगुणनखंड निकालना है। आइए देखते हैं। सबसे पहली संख्या है पाँच, अगली संख्या है पंद्रह, अगली संख्या है पच्चीस। तो आइए हम इनका सार्वगुणनखंड निकाल के देखते हैं। सबसे पहले पाँच, तो देखिए पाँच किस किस के पहाड़ में जाएगा? पाँच एकम पाँच, ना ये दो के पहाड़ में जाता है, ना तीन, ना चार, किसी के पहाड़ में नहीं, सिर्फ इन्हीं दो पहाड़ों में जाता है। पंद्रह, पंद्रह जाएगा एक के पहाड़ में, एक गुना पंद्रह पंद्रह। दो के पहाड़ में पंद्रह नहीं आता क्योंकि यह विषम संख्या है। तीन के पहाड़ में पंद्रह चला जाएगा, तीन पंजे पंद्रह। उसके बाद चार के पहाड़ में पंद्रह नहीं जाता, पाँच के पहाड़ में जाता है, हमने लिख लिया। छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, किसी पहाड़ में भी पंद्रह नहीं आता, पंद्रह अपने पहाड़ में आता है, वो हमने लिख लिया है। आगे देखते हैं बच्चों, पच्चीस, पच्चीस देखिए अपने पहाड़ में जाएगा, पच्चीस एकम पच्चीस। इसके बाद दो तीन चार के पहाड़ में पच्चीस नहीं आता है, पाँच के पहाड़े में पच्चीस आता है, पाँच पंजे पच्चीस। इन चार के अलावा और किसी भी पहाड़े में पच्चीस नहीं आता है। तो आइए अब हम इनके गुणनखंडों को लिखते हैं। देखिए पाँच के सबसे पहली संख्या थी पाँच, पाँच के गुणनखंड ये होंगे एक और पाँच। इसी प्रकार से पंद्रह के गुणनखंड, पंद्रह के गुणनखंड है एक, तीन, पाँच और पंद्रह। इसी प्रकार से पच्चीस के गुणनखंड, पच्चीस के गुणनखंड होंगे देखिए एक, पाँच और पच्चीस। तो ये हमने तीनों के गुणनखंड लिख दिए, यानी ये वो संख्याएं जिनके पहाड़ में ये वाले नंबर्स आते हैं। हमें ढूंढना है सार्वगुणनखंड। सार्वगुणनखंड का मतलब जिनके पहाड़ में तीनों ही संख्याएं आती होंगी। तो आइए हम ढूंढते हैं सार्वगुणनखंड। देखिए एक यहाँ भी है, यहाँ भी है, यहाँ भी है, इसका मतलब पहला सार्वगुणनखंड होगा एक। देखिए पांच यहाँ भी है, यहाँ भी है, यहाँ भी है, तो इसको भी सर्कल कर देते हैं हम। आपने भी कॉपी में ऐसे पेंसिल के साथ सर्कल करने हैं। तीन यहाँ है लेकिन ऊपर नहीं है, नीचे नहीं है। पंद्रह यहाँ है, ऊपर नीचे नहीं है। पच्चीस यहाँ है लेकिन ऊपर नहीं है। तो इसका मतलब सिर्फ दो ही सार्वगुणनखंड आए हैं हमारे पास, एक और पाँच, यानी पाँच, पंद्रह और पच्चीस। इन तीनों के सार्वगुणनखंड कौन कौन से होंगे? एक और पाँच। ये तो बहुत सरल है। आशा करता हूं आपको ये प्रश्न बड़े अच्छे से समझ आया होगा। धन्यवाद।